क्वेश्चन है, ठीक है? सर मेरे पास अभी तक booklet पहुंची नहीं है। अगर ऐसा कोई है जिसके पास booklet पहुंची नहीं है तो आप लोग सब डैशबोर्ड में जाके सॉफ्ट कॉपी के सेक्शन में जाके रिवीजन नोट को पीडीएफ में यूज कर सकते हैं, ठीक है? मैं हाँ क्लास नोट अभी तक हुआ नहीं, अब हो जाएगा वो, लेकिन क्लास पीडीएफ्स वाले सेक्शन में ही होगा। पुराना देखो तुमको सब मिला होगा ना, पुराना है उसमें। हाँ हाँ ये वाला है इसमें भी अन्य वाला, ठीक है। चलो भाई चालू किया जाए क्लास, ठीक है। तो टर्म है, देखो पहले क्या होता था ना, सी टी वन होता था और सी टी फाइव होता था, अभी मिला के सी एम वन हो गया है। तुम लोग को तो ऐसे ही लगता है कि सर बहुत फीस लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। पहले हम लोग लेते थे तेरह साढ़े तेरह हजार रुपए एक पेपर का, फिर दो को मिला के एक कर दिया, तो हम बोले हम तो नुकसान करेंगे नहीं, नो। तो तेरह इंटू दो छब्बीस, और Excel की फैकल्टी लगी अलग, तो इसलिए उसको मिला के कुछ किया हमने इकतीस आठ सौ। फिर जीएसटी,
सो आप सो सर के पास जाते हैं ना सर।
यस यस, वो बोल रही है आठ सौ सर के पास में जाते हैं। ये यही हिसाब है, इकतीस हजार पूरा खर्चा हो जाता है, पता है, पर बच्चा, पर बच्चा। हाँ आठ सौ जीएसटी कौन सा हुआ, अठारह परसेंट के हिसाब से कर लो तो। हाँ फैकल्टी पेमेंट है बहुत है, अभी वहां से साउंड आ रहा था तो ये लगाया, सब महंगा महंगा है भाई। फिर कांच लगाया हमने,
फिर हमने सोचा कि अच्छा नहीं लगा होगा आपको, तभी आपने डिजाइन चेंज कर दिया।
नहीं ऐसा नहीं है, दैट्स बेटर क्वालिटी, ठीक है। चलो आओ, तो सी टी वन देखो मैं टर्म बोलूंगा क्योंकि क्वेश्चन नंबर बोलने से क्या होता है, ये दो साल बाद भी video यूज हम लोग करते हैं, ठीक है। तो उस समय क्या होगा, अभी का पैंतीस नंबर क्वेश्चन बाद का कुछ और क्वेश्चन हो जाता है, इसलिए टर्म बोलेंगे। सी टी वन का सितंबर दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ऐसे बोलूंगा मैं, पहले शुरू में थोड़ा दिक्कत होगा, धीरे धीरे कंफर्टेबल हो जाओगे। सी टी वन का सितंबर दो हज़ार अठारह क्वेश्चन सेवन, टर्म देखो, सी टी वन सितंबर दो हज़ार अठारह क्वेश्चन सेवन मिला सबको? चैट बॉक्स में रिप्लाई करेंगे यस नो, चैट बॉक्स में रिप्लाई करेंगे यस नो।
आपको जाना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा सॉफ्ट कॉपी के सेक्शन में। अनुसुईया, आपको जाना पड़ेगा सॉफ्ट कॉपी वाले सेक्शन में, डैशबोर्ड पे, वहां आपको रिवीजन नोट मिलेगा। booklet 1 के बाद में booklet 2 आएगा। पेज नंबर्स आर डिसेप्टिव, हर रिवीजन नोट का अलग पेज नंबर होगा। Page numbers are deceptive. Question solution, question solution hard copy में है तो आप जाइए, booklet 1 का क्वेश्चन आएगा, सोल्यूशन आएगा, फिर booklet 2 आएगा। थोड़ा पेजेस पलटाइए, आपको मिलेगा। ठीक है, हाँ ये क्वेश्चन रीड करो, चलो रीड करो ये क्वेश्चन, 2 मिनट क्वेश्चन रीड करो। देना। ओके, तो देखो अपने को इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, डेल्टा टी दिया हुआ है 0.03 एंड 0.0003 टी, ये अपने को दिया हुआ है। एंड टी के लिए बोला है जब 0 से 10 रहेगा तो ये डबल जीरो थ्री टी, हाँ ठीक है। And when t is greater than 10 तो ये है। सबसे पहले बोला है calculate the present value of a unit sum of money due at time 20 तो अपने को क्या निकालना है? वी जीरो से ट्वेंटी निकालना है ना, अपने को निकालना है बीस साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर। आज अभी तक जितना भी पढ़े हैं ना, अब सारा रिवीजन करेंगे आज, ठीक है, एक एक क्वेश्चन के माध्यम से। आज करेंगे स्लो प्रैक्टिस और कल करेंगे फास्ट प्रैक्टिस और मंडे को करेंगे एडवांस प्रैक्टिस, ठीक है। तो वी जीरो से ट्वेंटी जो है बीस साल का, इसको अपने करेंगे जीरो से टेन और फिर अपने करेंगे टेन से ट्वेंटी, ठीक है। तो जीरो से टेन, अब देखो पहला दस साल का जो फोर्स ऑफ इंटरेस्ट है ये तो कांस्टेंट है, तो अपने क्या करेंगे, ध्यान देना, अपने क्या करेंगे e to the power minus zero point zero three into ten, फिर आएगा एक्सपोनेंशियल माइनस टाइम टेन पे लाएंगे जो ट्वेंटी पे पैसा है, हाँ कि ना, zero point double zero three T D T, bracket close, ठीक है। तो this is e to the power minus zero point three e to the power minus zero point double zero three by two, bracket में क्या आएगा, अब तुम लोग छोटे नहीं रह गए हो, अब मैं डायरेक्ट करूंगा बेटा, गेट खोल दीजिए, फोर हंड्रेड माइनस हंड्रेड, खुले रहने दो, छोड़, ठीक है। ध्यान देना, zero point double zero three by two, twenty square minus ten square. जब एक्सपोनेंशियल के बाद इंटीग्रेशन होगा तो अपने क्या कर सकते हैं, नेट में कर सकते हैं, लेकिन जब इंटीग्रेशन एक्सपोनेंशियल होगा तो नेट में कर सकते हैं क्या? नहीं। सॉल्व करो इसको अच्छे से, आराम आराम से सॉल्व करो, जब तक सबका आंसर नहीं आएगा तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे। सबको मिल गया होगा क्वेश्चन अभी तक। Zero point four seven two three six सबका आया है तभी आगे बढ़ेंगे, हाँ या ना? जीरो पॉइंट फोर सेवन, लेकिन ऑनलाइन में तो आंसर आया zero point seven four, four seven सबका आ रहा है ना? ठीक है, ठीक है। जैसे देखो अभी हम लोग जो कर रहे हैं ना, मैं तुम लोग को बार बार गाइड इसलिए कर रहा हूं ताकि तुम लोग का दिमाग में सेट हो थोड़ा, ठीक है।
मैं आठ तारीख को आऊँगा तो तुम लोग को क्या है, बीच में भी दस से बारह दिन का गैप मिलेगा। इसमें क्या करना है तुम लोग को, ये जो दस बारह दिन का जो गैप मिलेगा, इसमें सर्टेन कैश फ्लोज का आगे थोड़ा रिकॉर्डिंग देखेगा, रात में साढ़े नौ बजे वाला ऑनलाइन क्लास अटेंड करेगा, ठीक है, उसमें Sums प्रैक्टिस होगा, कभी कॉन्सेप्ट पढ़ाया जाएगा, ठीक है, और पेपर बी का बेसिक धीरे धीरे करके चालू करेगा, ठीक है। सर्टेन कैश फ्लो हम जो कराएगा तुम लोग को पूरा कंफर्टेबल लगेगा। अभी जो तुम लोग आगे का जो चैप्टर्स करेगा, लोन स्केड्यूल हो गया, प्रोजेक्ट हो गया, बॉन्ड्स हो गया, टर्म स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है, धीरे धीरे करना, ऐसे हड़बड़ी मत करना। booklet टू एक ऐसा booklet है जिसको जितना बार बनाएगा उतना ज्यादा नंबर आएगा एग्जाम में, क्योंकि यही कोर है सर्टेन कैश फ्लो का। एंड booklet सेवन या फिर एट है जो कंटिजेंसीज का फर्स्ट booklet है, माने इसको चाहे कोई आदमी दस बार बनाए और शुरू में बहुत टाइम लगेगा बनाने में, लगने देना। जब सेकेंड टाइम बनाएगा तो आधा टाइम, फिर थर्ड बनाएगा तो उसके आधा, ऐसे करके तीन से चार बार बनाना है इसको, ठीक है। तो आया सबका ये वाला। इसके बाद क्वेश्चन का लाइनिंग देखो, बोलता है equivalent constant force of interest, equivalent constant force of interest माने इसी के बराबर का, बोलता है ये डेल्टा टी को छोड़िए, अगर एक कांस्टेंट फोर्स ऑफ इंटरेस्ट होता जिससे हम लोग 20 साल पुल बैक करते, एक कांस्टेंट अगर फोर्स ऑफ इंटरेस्ट होता जिससे अगर हम लोग 20 साल पुल बैक करते तो सेम डिस्काउंटिंग फैक्टर आना चाहिए था, ठीक है। तो दोनों तरफ लॉग लेंगे और डेल्टा का आंसर निकालेंगे। चलो निकालो। तुम लोग को लग रहा था ना इतने दिन से क्या करा रहा है ये, ये करा रहा था। देखो दस नंबर का क्वेश्चन है ये, और ये एग्जाम में आता है, दस नंबर का क्वेश्चन है ये, पता नहीं चला तुम लोग को। बीस नंबर हम लोग कर चुके ऑलरेडी। कितना आ रहा है डेल्टा? तुम लोग मतलब समझा? बोलता है ये सब को छोड़िए, अगर एक कांस्टेंट डेल्टा होता तो कितना होता, ताकि सेम डिस्काउंटिंग फैक्टर आए। इसके बाद में ये लोग बोलता है कि चार से आठ एक पेमेंट स्ट्रीम है, कंटिन्यूअस पेमेंट स्ट्रीम बोल दिया, मतलब रोटी का क्वेश्चन है, तो रोटी कितना है बताइए?
रो टी है e to the power minus zero point zero six t और टाइम पीरियड दे दिया है तो ए कितना है फोर, बी कितना है एट। अपने को प्रेजेंट वैल्यू निकालने बोला है टाइम जीरो पे, बेटा ये रख लो। अपने को प्रेजेंट वैल्यू निकालने बोला है टाइम जीरो पे, ध्यान दीजिएगा, पहले जहां से जहां तक बोला है वहां से वहां तक करेंगे, हाँ कि ना? तो चार से आठ e to the power minus zero point zero six t exponential minus integration, time t पर जो पैसा है उसको फोर पे लेके आएंगे। रेट कितना दिया है अपने को पॉइंट जीरो थ्री, क्या यूज करेंगे डीएस ना डीटी, डीएस यूज करेंगे होल इनटू डीटी। क्लियर है सबको ये वाला कैसे इक्वेशन बनाए? Rho t is the rate of payment at time t, ध्यान देना। तो अब अपने कर रहे हैं फोर से eight, a to the power minus zero point zero six t, e to the power minus zero point zero three, t minus four d t. अभी अपने क्या निकाल रहे हैं? Present value at time, present value at time four निकाल रहे हैं। तो यहां से सॉल्विंग करेंगे तो e to the power zero point one two ये तो आ जाएगा बाहर, फोर से eight e to the power minus zero point zero nine t d t, yes और no? E to the power zero point one two e to the power minus zero point zero nine t by minus zero point zero nine, इसमें वैल्यू बैठेगा फोर से एट। लेकिन अब तो क्या था, इंटीग्रेशन के बाद एक्सपोनेंशियल था, तो नेट में नहीं कर सकते, अलग अलग करना पड़ेगा। अलग अलग करने का मतलब है, देखो बोर्ड पे e to the power zero point one two by minus zero point zero nine, यहां पर आएगा e to the power minus zero point zero nine into eight minus e to the power minus zero point zero nine into four. अब इसको सॉल्विंग कर लीजिए, इसको सॉल्विंग कर लीजिए, आराम आराम से करो, हड़बड़ा मत, नहीं आएगा आंसर। शुरू में मेरा भी नहीं आता था, कोई दिक्कत नहीं है, पहला दस बारह दिन ऐसे ही जाने दो, तभी तो गैप्स दे रहे हैं ना, जब जब जाएगा बारह दिन का गैप रहेगा, उसमें पूरा अच्छे से प्रिपेयर करना है। कितना आ रहा है बेटा? Two point six four. Is this the answer? No, this is not the answer. नहीं समझ रहा है कोई, एक ही बनेगा क्वालिफाइड actuary. ऑनलाइन में अट्ठारह है, उसमें से कोई एक बनेगा, यहाँ बारह में कोई एक ही बनेगा। तुम लोग समझ नहीं रहे, तुम लोग अभी भी नहीं समझ रहे। डीप फोकस, ये आंसर नहीं है ना, बोला है जीरो पे निकालने।
ये इंटू करेंगे e to the power minus zero point zero three into four. एक बात बताइए मैडम, अगर 2.64 है उसको पुल करेंगे तो 2.97 तो नहीं आएगा? हाँ, 2.34 चेक करो सबका यही आ रहा है क्या?
सर कितने डेसिमल प्लेसेस पे
पाँच से छह डेसिमल प्लेस तक लिखना है। ये टाना टोनी सीखो, टाना टोनी सीखो, ये कोर है, कोर को पकड़ो, फर्स्ट प्रिंसिपल अप्लाई करो हर जगह पे, फर्स्ट प्रिंसिपल हर जगह पे अप्लाई करो और कोर को पकड़ो। आया सबका यही आंसर आ रहा है जो बोर्ड पे है? हाँ, अब ध्यान देना, कल हम लोग किए थे Increasing/Decreasing Annuity, उसका एग्जाम्पल करना बनता है ना। एग्जाम्पल लिखो, मैं एक टाइमलाइन बना रहा हूं, ठीक है, zero one two three four dot dot up to ten. Timeline है पाँच सौ, छह सौ, सात सौ, माने हर पेमेंट सौ से बढ़ रहा है, ठीक है। तो तुम लोग से सबसे इंटरेस्ट रेट मान लेते हैं पंद्रह परसेंट का है। तुम लोग से पहला क्वेश्चन जो हम पूछते हैं वो ये है कि लास्ट पेमेंट कितने का होगा, लास्ट पेमेंट कितने का होगा? चौदह सौ कैसे निकाला मैं बताता हूं। देखो इसको ऐसे नहीं लिख के, इसको ऐसे नहीं लिख के हम लोग देखो इसको रीअरेंज करेंगे। Zero one two three dot dot ten, ठीक है। रीअरेंज कैसे कर रहे हैं? Four hundred plus hundred into one, यहां पर आएगा four hundred plus hundred into ten. इसको बोलते हैं जब पेमेंट बढ़ता है तो घटा के लिखेंगे और जब पेमेंट गिरता है तो बढ़ा के लिखेंगे। We have broken down, we have broken down this, uh, complex cash flows into level plus simple increase, level plus simple increase. तो चार सौ का तो अपना लेवल एन्युटी हो गया एंड सौ का अपना क्या हो गया, simple increase, hundred into one, hundred into two, hundred into three and so on. इसको ब्रेक डाउन किया है हमने, तो ये बात याद रखिएगा, नोट में भी लिख लीजिए, नोट में भी लिख लीजिए। जब पेमेंट, जब पेमेंट बढ़ेगा तब घटा के लिखेंगे। एंड जब पेमेंट गिरेगा तो बढ़ा के लिखेंगे। जब पेमेंट बढ़ेगा तब घटा के लिखेंगे एंड जब पेमेंट गिरेगा तो बढ़ा के लिखेंगे। समझा? कॉम्प्लेक्स समझे, समझ गए नहीं ठीक है, अब अपने को इंटरेस्ट रेट दिया हुआ है, तो अब जैसे अपने को दिख रहा है कि 400 अपना 10 बार पेमेंट हो रहा है, तो 400 को तो लेवल Annuity हो गया और 100 रुपया का सिंपल इंक्रीज हो गया। तो कैसे कर सकते हैं इसको ध्यान देना। अपने करेंगे 400 A ten plus 100 I A ten और इस पूरा चीज को अपन सॉल्व करेंगे 15% पे। 15% बोला था ना, सॉल्व कर लो इसको। अभी पहले सॉल्व करना है, अभी फॉर्मूला booklet नहीं देखना है, मैं बताऊंगा फॉर्मूला booklet कब देखना है, पहले भी सॉल्व करो। देखो ए टेन का वैल्यू क्या है, one minus one point one five to the power minus ten by zero point one five and I A ten का वैल्यू क्या है, A due ten minus ten V to the power ten by zero point one five. अब अपने को ए ड्यू टेन अलग से सॉल्व करना पड़ेगा, which is 1 minus 1.15 to the power minus 10 by 0.15 by 1.15. आराम आराम से सॉल्व करो, हो जाएगा। आराम आराम से सॉल्व करिए इसको।
चलो कितना आ रहा है आंसर बताओ। Four two zero seven, four two zero seven point, ठीक है। आओ दूसरा क्वेश्चन में आओ। Zero one two three four five up to fifteen, ठीक है। अब देखो यहां पर हो रहा है दो हजार, यहां पर हो रहा है उन्नीस सौ, यहां पर हो रहा है अठारह सौ, सत्रह सौ, ठीक है। लास्ट पेमेंट आपका होगा फोर्टीन पे, फिफ्टीन पे कोई पेमेंट नहीं हो रहा है। तो total number of payments is fifteen, total number of payments is how much, fifteen. तो घट रहा है, तो घटते टाइम क्या करेंगे, बढ़ा के लिखेंगे। तो देखो कैश फ्लो देखो, ये जीरो पे क्या हो जाएगा, इक्कीस सौ माइनस हंड्रेड इंटू वन, वन पे क्या हो जाएगा, इक्कीस सौ माइनस हंड्रेड इंटू टू, यहाँ पर आ जाएगा इक्कीस सौ minus hundred into three and so on. Fourteen पे क्या आ जाएगा, इक्कीस सौ माइनस हंड्रेड इंटू फिफ्टीन, और फिफ्टीन पे कोई पेमेंट नहीं हो रहा है। तो अपने फिर से लेवल और सिंपल इंक्रीज में ब्रेक डाउन कर दिए इसको। मान लेते हैं इंटरेस्ट रेट है सात परसेंट का, ठीक है। तो अब अपने को क्या करना है, इक्कीस सौ ए ड्यू, क्योंकि एडवांस में हो रहा है, A due fifteen minus hundred I A due fifteen. Is it clear to all of you? Yes और नो? नहीं, सेवन परसेंट बोल दो।
ऊपर करें, मैंने ऊपर का देखना है। ये कॉपी हो गया सबका टाइमलाइन। अब देखो A due 15 is how much? 1 minus 1.07 to the power minus 15 whole into 1.07 by 0.07, and I A due 15 is what? A due 15 जो ऊपर से आया minus 15 into 1.07 to the power minus 15 by 0.07, and this whole thing into 1.07. Yes or no? Copy कर लो इसको, सॉल्व करिए इसको।
हाँ, फर्स्ट टर्म।
राउंड ऑफ सर राउंडिंग एरर का कितना प्लेजर देखते हैं IFoA
राउंडिंग एरर मतलब?
से इसका पॉइंट थ्री समथिंग
हाँ कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
one three eight seven nine one three eight seven nine point.
ठीक है, कितना आ रहा है answer? One three, one three eight seven nine point, ठीक है, one three eight seven nine is the correct answer. अब एक नोट में लिखो, there is no formula for calculating accumulated value for IA things. इसका मतलब समझा? माने सिंपल इंक्रीज में अक्यूमुलेटेड वैल्यू का कोई फॉर्मूला नहीं है। Always We will calculate present value and then accumulate. ठीक है, इसके बाद में इसी नोट में लिखो, there is no concept of PThley in IA things. माने आईए वाले में पीएथ का भी कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। We need to work, we need to work in the timing of payments. Timing of payment मतलब जिस टाइम पीरियड में पेमेंट हो रहा है उसी टाइम पीरियड में काम कर सकते हैं। मंथ्स है तो मंथ्स, क्वार्टर्स है तो क्वार्टर्स, वैसे करके। ठीक है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन लिखो, payment of 150 per quarter, N is 10 years, I2 is 10%, calculate present value. ठीक है, सुनो, अब जैसे देखो इसको हम लोग तीन चार तरीके से करेंगे। सबसे पहले हम लोग देखेंगे रेट कैसा दिया हुआ है, हाफ ईयर। तो हम लोग सबसे पहले ट्राई करेंगे हाफ ईयर में काम करने का, क्योंकि रेट हम लोग को स्टैंडर्ड मिल जाएगा। ठीक है, तो जैसे अगर इसको हाफ ईयर में काम करेंगे तो 300 का पेमेंट होगा हर हाफ ईयर में, क्योंकि एक हाफ ईयर में दो क्वार्टर होता है। ए 10 साल में कितना हाफ ईयर होगा, 20। एक हाफ ईयर में दो बार पेमेंट होगा और रेट लगाएँगे हाफ ईयरली इफेक्टिव। और अब क्या करेंगे ना, इसको आई मान के आई टू निकालेंगे, इसको आई मान लेंगे और इसको आई टू निकालेंगे।
ठीक है, क्योंकि आई टू बाई टू तो तब होगा ना जब एनुअल के हिसाब से देखेंगे। हाफ ईयर के हिसाब का आई क्या है, आई टू बाई टू, क्योंकि जब मैं हाफ ईयर को एक पीरियड मान रहा हूं, जब मैं हाफ ईयर को एक पीरियड मान रहा हूं तो five percent is the rate of interest for one period, ठीक है ना। तो इसको सॉल्विंग कैसे करेंगे, देखो क्वेश्चन कॉपी हो गया, इसको सॉल्विंग कैसे करेंगे, तीन सौ यहां पर आएगा, one minus one point zero five to the power minus twenty by I two and five percent को आई मान के आई टू सॉल्व करेंगे। So one point zero five to the power half minus one whole into two is what, I two. Solve करिए इसको।
Three seven eight four.
ठीक है, तो कितना आ रहा है आंसर बताइए। मेरे को आंसर नहीं जानना है, मैं चेक करूंगा कि सही है कि अलग मेथड से। देखो अब हम लोग करेंगे क्वार्टर्स के लिए, तो 150 है, 10 साल में कितना क्वार्टर होगा? 40। हर क्वार्टर में कितना बार? एक बार। तो नॉर्मल लेवल Annuity हुआ। आई टू कितना दिया हुआ है? आई टू कितना दिया हुआ है? क्वार्टर्स का इफेक्टिव रेट निकालो और इसको सॉल्व करो।
करते हैं ये Annuity का
मैंने बताया ना कि 150 पर क्वार्टर का पेमेंट होगा, 10 साल होगा।
लाइक कौन सी का है, मतलब वर्ड क्या होता है?
Stream कंटी, regular stream of payments, annuity word mention करेंगे वो लोग। Payment of 150 per quarter, this means it's an annuity. Regular stream of cash flows होने चाहिए। बेसिकली जब हम लोग क्वार्टर्स में करेंगे तो 40 क्वार्टर है, हर क्वार्टर का पेमेंट है 150 और रेट जो लगाएंगे वो क्वार्टरली इफेक्टिव रेट लगाएंगे। तो 1 plus I two by two का square is 1 plus I four by four whole to the power 4, 1.05 square, basically 1.05 to, uh, 1.05 to the power 2 by 4 minus 1 whole into 4 is how much? I4
Two four six six nine five zero seven.
0.02469 507. 150 A40 at the rate 0.02469 507. So this is 150 1 minus 1.02469507 to the power minus 40 by 0.02469507. वही तो बोल रहा हूँ, सेम आना चाहिए।
तो इसमें आई फोर बाय फोर का वैल्यू
बेटा बोलो, आप बताओ कि क्या जाना चाहिए, आपको किस किस में कंफ्यूजन हो रहा है, तब कंफ्यूजन बेटर क्लियर हो पाएगा। हाँ आप एक बात बताओ, आई, अरे सॉरी ये मैंने लिखा गलत है एक्चुअली, अरे एक मिनट एक मिनट, आ एक मिनट, मैंने quarterly effective rate, quarterly effective rate, ठीक है,
राउंडिंग एरर सराउंडिंग
बोलो भाई
यस।
हाँ या ना? तुम लोग समझा, तीनों चीज सेम टाइम पीरियड का होना चाहिए, लॉजिक यही है। अब इसको हम लोग काम करेंगे एनुअल में, तो एनुअल का रेट क्या है 600, ए क्या 10, एक साल में 4 बार, और यहाँ पर रेट क्या आएगा एनुअल, तो 1.05 स्क्वायर माइनस 1 कितना आता है 0.10, क्या आएगा बताओ, 10.25 आएगा मेरे ख्याल से, तो 0.1025 आ रहा है क्या, याद से हो गया मतलब ऐसे मतलब, ठीक है, 601 माइनस 1.1025 to the power minus ten by I four. अब इसको आई मान के आई फोर निकालेंगे तो 1.1025 to the power one by four minus one whole into four is what I four. Solve करिए इसको, सॉल्व करिए।
तीनों मेथड से जिसका सेम आंसर आया हाथ उठाओ। ठीक है, गुड, सबका आ गया, ठीक है ना। आगे बढ़ते आओ, क्वेश्चन लिखो, payment of rupees hundred throughout year one, rupees two hundred throughout year two, dot dot dot, rupees one thousand throughout year ten. Calculate present value, I is five percent. तुम लोग समझा ये कौन सा केस है? केस आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है। इसका मतलब क्या है? पेमेंट इज कंटिन्यूअस। कैसे पता चला पेमेंट इज कंटिन्यूअस? थ्रू आउट बोला है, but the increase is discrete because the increase is per annum. तो इस केस में अपने क्या लिख सकते हैं? कॉपी हो गया क्वेश्चन? इस केस में अपने क्या लिख सकते हैं? 100 I A bar 10 at the rate 5%. So 100 I A bar के केस में भी क्या आता था याद आ रहा है? A due. So A due 10 minus 10 V to the power 10 by delta, which is ln 1.05.
One minus one point zero five to the power minus ten by point zero five by one point zero five minus ten into one point zero five to the power minus ten by L N one point zero five. जिसको अच्छे से कैलकुलेटर चलाना आएगा ना, ये पूरा चीज वो कैलकुलेटर में एक बार फिट कर सकता है। कितना आ रहा है आंसर सबका बताइए।
Zero three five.
Is it done? Yes और नो? बोलो भाई, बोलो भाई, बोलो। ठीक है ना, देना बुक, थैंक यू। आओ, कितना आ रहा है इसका आंसर? फोर जीरो,
Three five point zero one.
ठीक है। आओ अब आगे बढ़ते हैं। हम लोग करेंगे CM1 का अप्रैल 2019 का question 5। Calculate as a percentage to 4 decimal places the nominal rate of interest per annum convertible half yearly. Nominal rate of interest per annum convertible half yearly is I2, which is equivalent to effective rate of discount 0.5% per month. Effective rate of discount per month is D12 by 12. 0.5% is what? 0.005. So how to make the equation? Equation will be 1 plus I2 by 2 square is 1 by 1 minus, wait, wait, D12 by 12 is what? 0.005 to the power 12. यहां से सॉल्व कर लेंगे हम लोग, सॉल्व करिए।
A nominal rate of discount 6% per annum convertible every two years. So they have given Z, D 0.5. Nominal rate of discount 6% per annum convertible every two years. So this is 0.06. ठीक है, तो कैसे सॉल्व होगा ये वाला? Again same equation, 1 plus I two by two square is 1 by 1 minus D 0.5 by 0.5 whole to the power 0.5. Is it clear? Is it clear? Yes or no? Nominal rate of interest 6% per annum convertible quarterly. So now they are given I4 is what? 0.06. है ना? Again 1 plus I2 by 2 का square is 1 plus I4 by 4 to the power 4. छह नंबर का क्वेश्चन है, बताओ क्या चोमू जैसा क्वेश्चन दिया है। यही तो बात है ना भाई, बाहर में सिर्फ अकवा उड़ती है, ऐसा है वैसा है, क्या बताएँ बताओ। Actually people want fast money, कोई मेहनत नहीं करना चाहता आज के दिन पे। They want some quick money on the stock markets. भाई तुम हाफ शर्ट पहन के क्यों आते, हमको तो ये नहीं समझ में आता है। और बैठता भी पूरा एसी के नीचे है, क्या लॉजिक बन रहा है? जाओ पीछे रिमोट खोजो, मेरे पास तो रिमोट नहीं है।
देख एक एसी में तुम लोग जो छेड़ा छेड़ी किया है वो एसी का गैस निकल गया है, आज लगवाए हैं। अगर ये एसी का जाने के पहले गैस निकला तो पैसा लेंगे तेरे से, बस याद रखना। और तीन तल्ला में तीन चार तो बंदर है, वो छोड़ देंगे, देख लेना। बंदर है भाई सच में तीन तल्ला में, थर्ड फ्लोर। हम्म, तो ये तो हुआ हमारा। आ जाओ भाई, चलो भाई आगे बढ़ा जाए लाइफ में भी और क्वेश्चन में भी, है ना। कल लेट मत हो जाना, ठीक है ना। नौ बजे डॉट। तुम लोग का छह से आठ मंडे टू सैटरडे और संडे को नौ से बारह। मैं तुम लोग भी टान लिया, हाँ छह दिन लगातार एकदम, हाँ एकदम पेशेंस मानना पड़ेगा एकदम। मैं कैसे ना कैसे करके ये लड़की निकाल ली, नींद बिना नींद थोड़ा बहुत करके, ये बढ़िया है।
Zero point zero three zero.
चलो आओ, इसके बाद हम लोग करेंगे सितंबर 2018 question 1 CT1। An investor is considering two investments. One investment is a 91 day bond issued by a bank. ए, बात मत करो. Which pays a rate of interest 4% per annum effective. ठीक है. The second is a 91 day treasury bill which pays out 100. Calculate the price of the treasury bill and the annual simple rate of discount from the treasury bill if both investments are to provide the same effective rate of return.
आपको प्राइसिंग करना है, 91 डे का बिल है, राइट? तो बेसिकली ट्रेजरी बिल में क्या हो रहा है, ये है जीरो, ये है 91, यहाँ पर अपने को 100 मिल रहा है, तो इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालने बोल रहा है। तो कैसे करेंगे, 100 इंटू क्या होगा बताओ, 100 इंटू क्या होगा बताओ, 1.04 to the power minus 91 by 365। This is the present value. Calculate करिए कितना आ रहा है। हम्म,
क्वेश्चन दो बार आया
ये क्वेश्चन 50 बार आया इस बुक में। 99.0269 आ रहा है ना। फिर बोल रहा है सिंपल रेट ऑफ रिटर्न निकालने, तो सिंपल रेट ऑफ रिटर्न तो और भी इजी है। 99.0269 1 plus N I 91 by 365 into I is what, 100। यहाँ से आई सॉल्व करिए, बताइए कितना आ रहा है। कुछ नहीं है भाई, बोले तो एक एक ऐसे ही दिन निकलते जाएगा और तुम लोग बस सफलता की राह पे, आसमान की ऊंचाइयों में। देखा है वाला video? तुम लोग सोशल मीडिया तो यूज नहीं करता, देखा तुम लोग सिंसियर है, मतलब मेरे से तो कम ही यूज करता है तुम लोग। ठीक है, महक नाम है ना तुम्हारा? चलो आओ, ये समझ में आया ना? Question number nine, sorry ना, क्वेश्चन नंबर 9 बोल दिया भूल से मैं। अप्रैल 2014 question 11, very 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 important. City one ही ना रहेगा भाई, लॉजिक लगा ले।
CM1 हुआ 2019 से। जब 14 बोल रहा हूं और बेसिक चल रहा है तो CT1 ही ना होगा। फिर तुम बोलेगा सर आपका एटीट्यूड है, आप सीधा मुंह बात नहीं करते हैं। कहाँ गया है तुम लोग का लॉजिक? ऐ सुनो, डेल्टा टी दे दिया है, क्या दे दिया है? क्वेश्चन जो है ना भाई, ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है। Calculate the amount the individual would need to invest at time zero in order to receive a continuous payment stream of 3000 per annum from time 4 to time 10. एक सेकेंड, एक सेकेंड भैया, एक सेकेंड, क्या बोल गए आप, कुछ समझ में नहीं आया। इसको विजुअलाइज कराइए, विजुअलाइज करिए आप लोग। जीरो पे वैल्यू निकालने बोल रहा है, बोल रहा है चार से लेके दस तक कंटिन्यूअस पेमेंट होगा। कंटिन्यूअस पेमेंट होगा मतलब क्या, payment stream and rho T जो है रेट ऑफ पेमेंट वो अपने को दे दिया है तीन हजार। दिक्कत यहां तक भी नहीं था, दिक्कत है अपना डेल्टा टी का स्ट्रक्चरिंग में, क्योंकि जीरो टू फोर का अलग दिया है, फोर टू सिक्स का अलग दिया है, सिक्स टू टेन का अलग दिया है, तो छह पे एक ब्रेक है, ठीक है। तो क्या दिक्कत है, रोटी कांस्टेंट नहीं हो सकता? पेमेंट कंटिन्यूअस है मतलब रोटी है। एक बात बोले क्या, चलो ये सब छोड़ दो, थोड़ा बेस लेवल पे चलते हैं, ठीक है। ये पकड़ लेना थोड़ा, ठीक है। अब ये जब बोल ही दिया, बात छेड़ ही दिया है झगड़ा वाला, तो फिर चलो। ये देखो जो ए बार एन है, इसका हमने जो फॉर्मूला किया था इंटीग्रेशन जीरो से one, one into V to the power T D T, ठीक है। इसका मतलब है अपना जो रो टी है वो है one per annum, delta T जो है वो है डेल्टा, टाइम पीरियड है जीरो से एन, अपने को प्रेजेंट वैल्यू निकालना है। तो अपने यहाँ पर क्या किए थे, अपने बोले जीरो से N one into E to the power minus delta T delta D T. इसको अगर अपने ऐसे लिखे तो ऐसे भी तो लिख सकते हैं, जीरो से वन, जीरो से N rho T into exponential minus time zero पे लाएंगे, टाइम टी पर जो पेमेंट हो रहा है delta D S whole into D T. तो ये तो वही है, जहां पेमेंट कंटिन्यूअस है मतलब पेमेंट स्ट्रीम तो है ही, बट जब पेमेंट का अमाउंट, जब पेमेंट का अमाउंट, ये जो एक रुपए का जो पेमेंट का अमाउंट है और जो डेल्टा टी है, जब दोनों कांस्टेंट होगा ना, तब लेवल एनुइटी का फॉर्मूला लगाएंगे। लिखो, नोट में लिखो, जब पेमेंट का अमाउंट, जब पेमेंट का अमाउंट, जब पेमेंट का अमाउंट एंड डेल्टा टी दोनों कांस्टेंट है, तब लेवल Annuity पेड कंटिन्यूअस वाला फॉर्मूला लगेगा। समझा? एक second, there is some technical glitch. अभी ठीक है सबको? ऑनलाइन में सबको ठीक है? देखो मेरा बात ध्यान सुनना, मैं क्या बोल रहा हूं, जब पेमेंट का अमाउंट एंड डेल्टा टी दोनों कांस्टेंट है तब लेवल Annuity पेड कंटिन्यूअस वाला फॉर्मूला लगेगा। बहुत क्लियर है ये चीज सबको, इसमें किसी को कोई भी दिक्कत नहीं है। अभी अपना जो क्वेश्चन है उस पर अपने को यहाँ पर कुछ कॉम्प्लेक्स दिया है, बट ये कॉम्प्लेक्स पे तो अपने को मतलब है नहीं, क्योंकि चार से दस का पेमेंट हो रहा है। यहाँ पर बोला है पॉइंट जीरो सेवन, यहाँ पर बोला है पॉइंट जीरो नाइन, यही ना बोला है। तो अपना डेल्टा टी भी कांस्टेंट है और पेमेंट का अमाउंट भी कांस्टेंट है। एक तो हम लोग इसको पूरा एक्सपैंडेड पेमेंट स्ट्रीम वाला मेथड से कर सकते हैं, ठीक है, जिसका इक्वेशन पहले हम लिख के दिखाते हैं तुम लोग को। अपने को बोल present value at time four, ठीक है। तो अपने पहले करेंगे चार से छह वाले का। रोटी अपना है three thousand exponential minus integration time four पे लाएगा टी पे जो पेमेंट हो रहा है point zero seven D S whole into D T, ये एक हुआ। फिर प्लस, अब देखो ये वाला जो वैल्यू है ये टाइम फोर पे आ रहा है। अब अपने करेंगे छह से दस का three thousand exponential minus time six पे लाएंगे, टाइम टी पर जो पेमेंट हो रहा है point zero nine D S whole into D T. But क्या ये दोनों को प्लस कर सकते हैं? क्या ये दोनों को प्लस कर सकते हैं? यस और no? The answer is no. दोनों को प्लस क्यों नहीं कर सकते हैं? क्योंकि एक का वैल्यू आ रहा है टाइम फोर पे और एक का वैल्यू आ रहा है टाइम सिक्स पे। तो जिसका वैल्यू टाइम सिक्स पे आ रहा है उसको क्या करेंगे, दो साल और पुल बैक करेंगे। तो अपने क्या करेंगे, ये पूरा चीज को e to the power minus point zero seven into two करेंगे। जो चार से छह वाला रेट है उस पर पुल बैक होगा। अब इस पूरा चीज का वैल्यू कहां पर आ गया, फोर पे आ गया। इसको सॉल्व करो पहले, इसको सॉल्व करिए पहले। चलो चालू करो, कोई भी छोड़ेगा नहीं। चालू करो चालू करो, कोई भी छोड़ेगा नहीं, चालू करो। कितना आ रहा है बताओ? देखो थ्री थाउज़ेंड आएगा बाहर, four to six e to the power minus zero point zero seven bracket में क्या आएगा? बोलो T minus four D T ये पहले वाले का आ रहा है ना? फिर plus e to the power minus zero point zero seven into two into three thousand integration six से ten e to the power minus zero point zero nine. अब यहाँ पर क्या आएगा बताओ?
T minus six D T. Clear है? तो ये क्या आएगा, 3000 एकदम बाहर आ गया, e to the power minus zero point, sorry minus नहीं आएगा, e to the power zero point zero seven into four, है ना? हाँ या ना? अब अंदर में इंटीग्रेशन रहेगा four to six e to the power minus zero point zero seven t d t, yes और नो? फिर प्लस में आएगा e to the power minus zero point one four e to the power zero point zero nine into six, फिर यहां पर आएगा six to ten e to the power minus zero point zero nine t d t. अब एकदम सिंप्लीफाई कर दिया आपके लिए, अब इसको सॉल्व करके दिखाओ। पेशेंस कोई लूज नहीं करेगा, सॉल्व करेगा सब लोग। पेशेंस कोई भी लूज नहीं करेगा, सब लोग सॉल्व करेगा। कितना आ रहा है भाई? ये सबका आएगा तो ही आगे बढ़ेंगे, नहीं तो आगे नहीं बढ़ेंगे आज। 14359 आ रहा है, गुड, वेरी गुड।
अब जैसे देखो थ्री थाउजेंड है, e to the power zero point zero seven into four है, e to the power minus zero point zero seven t divided by minus zero point zero seven, four से सिक्स, फिर आएगा प्लस में e to the power minus zero point one four e to the power zero point nine six nine six fifty four point five four e to the power minus zero point zero nine by minus zero point zero nine, ये पूरा छह से दस यही आएगा ना? हाँ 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 हाँ। अब इंडिविजुअल लिखेंगे क्योंकि इंटीग्रेशन के बाद एक्सपोनेंशियल था। अपना आ रहा है one four three five nine point something आएगा, but this is not the final answer. अभी इसको जीरो पे भी लेके आना है, तो हम लोग सॉल्व करेंगे V zero to four, exponential minus time zero पे लाएंगे, टाइम फोर पे जो वैल्यू है क्या दिया हुआ है डेल्टा टी बताना please. Zero point zero three plus zero point zero one t whole into D T. बोलो ये वाला है V zero to four e to the power minus zero point zero three into four minus zero point double zero five into sixteen. अब ये जो फैक्टर आ रहा है इसको मल्टीप्लाई करेंगे वन फोर थ्री फाइव नाइन से, तब जाके अपना क्या आएगा, present value at time zero. Solve करिए इसको,
आंसर क्या है सर?
तुम बता।
Seven five six point eight
one one seven five six is the correct answer. Point eight five.
Two four three.
Patiently हमको सॉल्व करेगा, कोई छोड़ेगा नहीं, मैं बार बार बोल रहा हूं। कॉपी चेक किए नहीं हुआ तो सीधा पेरेंट्स कॉल कर दूंगा एकदम।
अब देखो इतना किए ना घौच-पौच, इतना किए। अब देखो सिंपल कैसे कर सकते हैं, देखो वही मैं आपको बता रहा था कि ये क्या है, लेवल Annuity पेड कंटिन्यूअस, क्योंकि payment is continuous and delta T is constant. Blessed है हम लोग अगर ऐसा क्वेश्चन आए एग्जाम में तो। तो अपने क्या कर सकते हैं, 3000 A bar 2 when delta is 7% plus 2 साल का discounting factor into 3000 A bar 4 when delta is 9%. <clears throat> Simple है। अरे डेल्टा भी कांस्टेंट है और पेमेंट भी कांस्टेंट है, लेवल Annuity पेड कंटिन्यूअस हुआ ना। अब इसको सॉल्व करेंगे वापस से, देखेंगे सेम आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। So 3000 1 minus e to the power minus 0.07 into 2 by 0.07 plus e to the power minus 0.07 into 2 into 3000 तो आ गया बाहर, डिवाइड में आ जाएगा 0.09 1 minus e to the power minus 0.09 into 4। धूला गिरेगा उस पे पक्का? कौन सा स्विच है? कंप्यूटर तो बंद नहीं हो जाएगा? धूला नहीं गिरना चाहिए बस बच्चे। अच्छा ठीक है, ये वाला जो है इसको नीचे लिख दे रहा हूं, क्या था, e to the power minus zero point zero seven into two one minus e to the power minus zero point zero nine into four whole divide by point zero nine, यही आ रहा है ना? अरे मुंह से बोलते क्यों नहीं हो, हाँ या ना?
नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने क्या कहा था बताओ, बोलो जोर से बोलो। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये बोला था ना। तुम मेरे को ये 20-25 दिन दे दो, हम तुमको CM1 से आजादी दे देगा। ये बात सच बोल रहा है एकदम, ज्यादा दिन नहीं बोल रहा है। 20 से 25 सेशन बोले, ज्यादा नहीं बोल रहा है। एग्जाम में चाहेगा ना फेल होने का तो भी नहीं हो पाएगा। मैंने मन में अगर आ रहा है कि नहीं आप तो फेल होके ही दिखाना है, सर का बात को गलत प्रूफ करना है तो भी फेल नहीं हो पाएगा। ऑटोमेटिक हाथ चलेगा एग्जाम में। मैंने भगवान से मनाएगा ना, कितना भी डिफिकल्ट पेपर आ जाए तो भी फेल नहीं होगा। अब देखिए आया ना, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम आएगा। अरे वी जीरो टू फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम आएगा ना, यही चीज मैं बोल रहा था। ठीक है, जब अपना रेट भी कांस्टेंट है और पेमेंट का अमाउंट भी कांस्टेंट है ना, तब क्या होगा, लेवल Annuity पेड कंटिन्यूअस का फॉर्मूला लगा सकते हैं। क्वेश्चन यही खत्म नहीं हो रहा है, एक बार दिखाओ इसका सेकंड पार्ट क्या बोल रहा है। अब अपने को क्या बोलता है, equivalent constant annual effective rate of interest, ये कल करेंगे, इसको मार्क करके रखो, इसको पेंडिंग लिखो। ये इंटरपोलेशन का क्वेश्चन है, इसको कल करेंगे, ठीक है ना। जो लोग, अ, कैलकुलेटर का video देखा है वो लोग तो लीनियर इंटरपोलेशन सीख लिया होगा, जो कैलकुलेटर से कराए थे ना लास्ट वाला video में, कोई देखा नहीं है, आज देख के आना कल का क्लास में, ठीक है। इसको पेंडिंग लिख दो। हाँ आओ अब एक और क्वेश्चन करेंगे, वही खोज रहा हूं कौन सा कराना है।
एक देखो चोमू जैसा क्वेश्चन देखो, इधर आओ, तुम लोग को बेटर फील होगा। देखो अप्रैल 2015 question 5, investor pays 120 per annum into a savings account for 12 years. 120 per annum, but payment कैसे होगा ये नहीं बोला है, right? In the first 4 years the payments are made annually in advance. और नीचे देखो अक्यूमुलेटेड अमाउंट निकालना है, अक्यूमुलेटेड अमाउंट निकालना है तो क्या यूज करेंगे, ए ना एस, एस। तो 120 एस ड्यू 4, 120 एस ड्यू 4। उसके बाद में क्या बोलता है, in the second 4 years the payments are made quarterly in advance. तो 120 एस ड्यू 4 4, एक साल में कितना बार, एक साल में कितना बार, 4 बार, ठीक है। फिर बोलता है in the final 4 years the payments are made monthly in advance plus लगा, ठीक है, 120 एस ड्यू 4 12, ठीक है। अब मेरा बात ध्यान सुनो, ये आया ना, लेकिन इन तीनों को क्या प्लस कर सकता हूं क्या? प्लस क्यों नहीं कर सकता हूं? सब अलग-अलग टाइम पीरियड पे है। देखो क्या क्वेश्चन में बोला है पहले समझो, 7 नंबर का क्वेश्चन है भाई, ऐसे ही नंबर जोड़ेगा एग्जाम में तो पास हो पाएगा, ठीक है। कभी भी मन करे कि नहीं पढ़ना है, ठीक है, कभी भी तुम लोग का इच्छा करे लाइफ में कि मेरे को आज एकदम गुस्सा आ रहा है, नहीं पढ़ना है, ठीक है, तो एक बात याद रखना, 60 में पास है और 59 में फेल है। ऐसा नहीं कि 59 वाला मेहनत नहीं करता है, मेहनत सब लोग करता है, ठीक है ना। 59 में फेल है और 60 में पास है। मेरे को 199 आया था सीए फाइनल में, 199 और 200 में पास था, ठीक है। तो ऐसा होता है, ठीक है। तो ये सबको कैजुअल लेने का बात नहीं है भाई, ठीक। कभी भी इच्छा करे कि आज पढ़ने का इच्छा नहीं कर रहा है, आज तो नहीं पढ़ेंगे, जो चाहे कर लो, तो ये बात याद रखना, 59 में फेल है और 60 में पास है, ठीक है। यहाँ पर तीनों को तो प्लस कर नहीं सकते हैं। पहले क्या बोला, एनुअली इन एडवांस, फिर बोला क्वार्टरली इन एडवांस, फिर बोला मंथली इन एडवांस। तो डरते हैं क्या? अब तो अपने को कुछ भी करना आ गया है ना, बट तीनों को तो अपने प्लस नहीं कर सकते हैं। तो पहला वाला वैल्यू कहाँ गिर रहा है, क्वेश्चन का आंसर देना। पहला वाला वैल्यू कहाँ गिर रहा है, क्वेश्चन का आंसर देना। पहला वाला वैल्यू कहाँ गिर रहा है, फोर पे। अरे एस है ना, पहला वाला वैल्यू फोर पे गिर रहा है, दूसरा वाला वैल्यू कहाँ गिर रहा है? एट पे, और तीसरा वाला वैल्यू कहाँ गिर रहा है? ट्वेल्व पे। तो सबको ट्वेल्व पे पहुंचाना है। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है? Achieves a yield of six percent per annum convertible half yearly. Six percent per annum convertible half yearly का मतलब क्या है? आई टू अपने को दिया हुआ है, कन्वर्टिबल दे दिया है ना, ये छह परसेंट दिया है, तो क्या क्या निकालना पड़ेगा? आई निकालना पड़ेगा, आई टू बाई टू तो निकला हुआ ही है, और आई फोर निकालना पड़ेगा। मेरा बात ध्यान सुनो, यहाँ पर क्वेश्चन खत्म नहीं हो रहा है, क्वेश्चन यहाँ पर खत्म नहीं हो रहा है। अभी अपने को लाल में देखना, लाल में देखना, अभी आई टू बाई टू कितना है अपना? आई टू बाई टू है तीन परसेंट। जो पैसा टाइम फोर पे है उसको ट्वेल्व पे कैसे लेके जाएंगे? जो पैसा टाइम फोर पे है उसको ट्वेल्व पे कैसे लेके जाएंगे? आठ साल आगे, मतलब सोलह आधा साल आगे, तो सोलह आधा साल आगे कैसे जाएगा? One point zero three to the power sixteen. जो पैसा टाइम एट पे है उसको ट्वेल्व पे कैसे लेके जाएंगे? चार साल आगे, मतलब one point zero three to the power eight, और यहाँ पर इंटू वन। ये सबको समझ में आया? यस और नो? ये वाला सबको समझ में आया? तो अब इसको इवेल्युएट जब करेंगे ना तो कुछ नहीं करना है, अपने को निकालना है 1.03 का स्क्वायर माइनस वन, ये अपना निकला हुआ है 0.0609। याद आ रहा है एकदम स्टार्टिंग में जो किए थे, तीन परसेंट को दो बार फैक्टर करेंगे, 1.03 का स्क्वायर माइनस वन। नहीं समझ में आ रहा तो कैलकुलेटर में कर लो। एक बार अपने को निकालना है क्वार्टरली इफेक्टिव, तो क्या करेंगे? 1.03 का स्क्वायर बाय फोर माइनस वन, कितना आ रहा है बताओ? इंटू फोर नहीं कर रहे हैं ना, क्योंकि आई फोर बाय फोर निकालना है। इंटू फोर नहीं कर रहे क्योंकि आई फोर बाय फोर निकालना है। कितना आ रहा है बताओ, कितना आ रहा है बताओ? Zero point zero one
Four eight eight nine.
four eight eight. कभी भी अगर मन में संकोच हो कि ये जो आया है सही आया कि गलत आया है, तुम छह अप्रोक्स एनुअल है ना, तो क्वार्टरली इफेक्टिव मोटा मोटी डेढ़ आएगा, हाफ ईयरली इफेक्टिव मोटा मोटी तीन आएगा, समझा ना? तो गलती नहीं होना चाहिए, पीवी कम आएगा, एवी ज्यादा आएगा, ये सब बेसिक चीज है, ठीक है। ये अपना आ गया ना। अब एक एक अभी कॉपी करो पहले इसको, पहले इसको कॉपी करिए। सात नंबर का क्वेश्चन है, कॉपी हो गया क्या?
सबसे पहले है S due four at the rate point zero six zero nine. एक एक करके सॉल्विंग करेंगे, ठीक है? तो S due four is what one point zero six zero nine to the power four minus one by नीचे में क्या आएगा? डी। नीचे में क्या आएगा बोलो? तो क्या होगा? Point zero six zero nine by one point zero six zero nine. Solve करके बताओ कितना आ रहा है ये। फिर उसके बाद में S due, S due four four, so one point zero six zero nine to the power four minus one by नीचे में क्या आएगा? डी फोर, डी फोर आएगा ना। अरे एस ड्यू है तो नीचे में डी फोर आएगा, ठीक है। तो अपने को आई, अच्छा ये जो सारा चीज है ना, एक्चुअल में मैंने क्या किया है, मैंने सबको एनुअल ले लिया है, मैंने सबको तो एनुअल में काम किया है ना, तो सारा को जो अपने इवैल्यूएट करेंगे ना वो इसी पे करेंगे, अपने सारे को इसी पे इवैल्यूएट करेंगे। 0.0609। क्या चीज? हाँ दस मिनट रुक जा, पांच मिनट। अच्छा ऑन कर दूं क्या? ठीक है, एक और दस मिनट।
सर एक बार ये 1.03 वाला बताना,
कौन सा वाला बेटा
तो इनके नीचे लिख रखा है एस डी उसके।
बता रहे? देख क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, पहले वह क्वेश्चन में क्या बोल रहा है समझ लो। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, पहला चार साल एनुअली इन एडवांस, फिर उसके बाद क्वार्टरली इन एडवांस, फिर उसके बाद मंथली इन एडवांस। तो मैंने सबको एनुअल में किया, मैंने सबको एनुअल में किया। तो एनुअल के हिसाब से जब कर रहे हैं तो अपने अक्यूमुलेट करेंगे, तो पहला चार साल का वैल्यू आएगा टाइम फोर पे, फिर उसके बाद वैल्यू आएगा टाइम एट पे, फिर उसके बाद वैल्यू आएगा टाइम ट्वेल्व पे, क्योंकि अपने अक्यूमुलेट कर रहे हैं ना। तो चार से ट्वेल्व पे लेके जाना पड़ेगा। क्या हुआ अंश जैन बोलो? चार से ट्वेल्व पे लेके जाना पड़ेगा और एट से भी ट्वेल्व पे लेके जाना पड़ेगा। अपने को बोला है आई टू दिया है अपने को छह परसेंट, तो हाफ ईयरली इफेक्टिव क्या होगा? ए ध्यान दो फर्स्ट बेंच, हाफ ईयरली इफेक्टिव क्या होगा? थ्री परसेंट होगा। तो थ्री परसेंट होगा तो क्या होगा? चार से बारह मतलब क्या? आठ साल। आठ साल मतलब क्या होता है? One point zero three to the power sixteen, क्योंकि आठ साल में सोलह आधा साल होगा। यही आठ से बारह पे जाएंगे तो क्या होगा? One point zero three to the power eight. ये तो आगे लेके जाने का जरिया है, नहीं तो प्लस नहीं कर सकते हैं। अपने को तो अक्यूमुलेटिव वैल्यू किस टाइम पे निकालने बोला बताओ? ट्वेल्व पे निकालने बोला है। And we are working in annual, when we are working in annual, so all these three, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये सारा इवैल्यूएट होगा एनुअल इफेक्टिव रेट पे, क्योंकि यहाँ पर एनुअल है, ये भी एनुअल है, यहाँ पर एनुअल है, ये भी एनुअल है, यहाँ पर एनुअल है, ये भी एनुअल है, तो ये इवैल्यूएट होगा पॉइंट जीरो सिक्स जीरो नाइन पे, है ना। अब पॉइंट जीरो सिक्स जीरो नाइन के हिसाब से सबसे पहले एस जी फोर का निकाले, फिर अब इसका निकाल रहे हैं एस जी फोर फोर, तो नीचे में आएगा डी फोर, नीचे में आएगा डी फोर। तो अपने को क्या है, अपने को आई दिया हुआ है और डी फोर निकालना है। यहां तक कॉपी करिए पहले फटाफट से, सब लोग कॉपी करो पहले यहां तक। पांच मिनट। तो आई से डी फोर कैसे निकालेंगे? आई से डी फोर निकालेंगे one minus D four by four whole to the power four is what? One point zero six zero nine to the power minus one. अब इसको सॉल्व कर लीजिए, वो आ नहीं रहा है ना आपके उसमें, रुको मैं दोबारा से लिख देता हूं इसको। One minus D four by four whole to the power four is one point zero six zero nine to the power minus one. Solve कर लो इसको, इसको सॉल्व करिए, इसको सॉल्व करिए। सिमिलरली लास्ट वाले में क्या चाहिए होगा, यही तुम बता, लास्ट वाले में क्या चाहिए होगा? एस जी फोर ट्वेल्व में क्या चाहिए होगा? अगर बता दिया तो पास। हाँ तुम लास्ट वाले में एस ड्यू फोर ट्वेल्व है, क्यों? लेवल एनुइटी वाला video देखा पूरा? हाँ तो ठीक है, अभी तुम कल जल्दी आएगा, मैं तुमको डाउट कराऊंगा, ठीक है। S due, S due, S due four twelve है ना, एस ड्यू फोर ट्वेल्व है, तो एस ड्यू फोर ट्वेल्व है S U four twelve का क्या होगा? One point zero six zero nine to the power four minus one by नीचे में क्या आएगा? डी ट्वेल्व। सिमिलर वे से निकालेंगे, सिमिलर वे से निकालेंगे, one minus D twelve by twelve whole to the power twelve is what? One point zero six zero nine to the power minus one. Clear है? सॉल्व करो अब इसको पूरा को। चलो ये क्वेश्चन का आंसर निकालो, मैं टाइम दे रहा हूं, इसको सॉल्व करो सब लोग, एक एक करके करते हैं। इसका आंसर कितना आ रहा है? एस यू फोर का four point six four seven two three, ठीक है। उसके बाद में एस यू फोर फोर का four point five four six one eight, यही आ रहा है क्या? चेक करके बताओ, कुछ और आ रहा है क्या? ठीक है, और ये वाला, ये वाला सॉल्व करके बताओ कितना आ रहा है। सब लोग करेगा, कोई छोड़ेगा नहीं। ऐ तुम सॉल्विंग कर, कितना आ रहा है बेटा? Four point five two three six five six five three six, ये आ रहा है क्या? ठीक है, अब फाइनल बताइए। ये सब तो इंटरमीडिएट कैलकुलेशंस हुए ना, ये रही वाला, इसका फाइनल बताइए अब।
कितना आ रहा है? फाइनल फाइनल एकदम। थर्टीन पॉइंट तो आ ही नहीं सकता ना, क्योंकि वन ट्वेंटी बाहर में है। पेमेंट अमाउंट तो वन ट्वेंटी का है तो थर्टीन पॉइंट तो आ ही नहीं सकता है। और ये भी तो है one point zero three to the power sixteen, thirteen point तो आ ही नहीं सकता है। फाइनल आंसर बताइए कितना आ रहा है सबका। हम्म, बार बार देखो शुरू का video को, बार बार देखो, बार बार देखो। अभी जैसे कल भी Sums करेंगे, परसों को भी Sums करेंगे, तो ऑटोमेटिक दिमाग में जाते जाएगा। है कितना आ रहा है? सारा वैल्यूज आएगा, खाली मल्टीप्लाई तो करके प्लस थ्री तो करना है। फाइनल आंसर कितना आ रहा है जल्दी बताइए। Two one two eight point, बाकी लोगों का कितना आ रहा है बताओ फटाफट से बताइए कितना आ रहा है। एक बार पीछे चेक करना आंसर कितना है, ये booklet के पीछे आंसर दिया हुआ है, जस्ट जहाँ सारी हल्का सा पलटाओ, क्वेश्चन जहाँ खत्म हो रहा है ना इस booklet का, उसके पीछे आंसर है। कितना आ रहा है आंसर ऑनलाइन में बताइए। टू वन आ रहा है क्या? That's it for the day, thank you. कल मिलते हैं सुबह eight fifty five A M. Bye.